कोहरे से हाल बेहाल है। मौसम विभाग ने आज अगले चार से पांच दिनों तो घने से बहुत घने कोहरे का लटशारी किया है। आज अगले तीन दिनों के दोरान उत्तरपश्चिम भारत के मैदानी लाकों में शीत लहर से गंभी शीत लहर की संभावना जिताई है। आज सुबस नहीं घना कोहरा चाया रहा और विजबिल्टी की अगर हम बात करें 200 मीटर से कम रही और अगर हम दिल्ली की बात करें जो नॉर्दन रेलवे का कहना है करी 18 से जादा ऐसी टेने हैं जो दिल्ली आनी थी जो इस वक्त देरी से चल रही है इसमें 9 से जादा ऐसी ख्यार हमने सब की बात करें वो लगभग 5 घंटे से जादा की देरी चल रही है लेकिन कुछ ऐसी टेने हैं जो कल आने वाले थी अभी तक नहीं आए पाई है ऐसे कुछ यातली हमारे साथ है जो काफी परिशान है सर ये बताए कब से इंतिजार कर रहे हैं काफी देर हो अब चार बज़ आने की संबाव ना है लेकिन वह भी पता नहीं तो आपको आपको कहा जाना था कितना देर से इंतार कर रहे हैं तो दो गंटे से बेट कर रहे हैं तो आपको रेलवे स्टेशन के सामने इस वक्क्यां पर मिल जाएगा कारण ये है कि जो है ट्रें जो आनी थी वो समय से नहीं आ रही है अलाकि रेलवे ने एडवाईजरी जरूर जारी किया है उनका ये कहना है कि यातरी जो है आने से पहले पता कर ले समय का लेकिन फिर भी देरी से काफी लोगों को काफी दिक्कलों का सामना करना पढ़ रहा है कुछ जो फॉक्स सेफटी डिवा पर कई यातरी परेशान दिखे जाइज अलिया संबादाता आलोग परेशीन है घाने कोहरे के वज़े से लगातार फ्लाइट डिले हो रही है इस वज़े से जो दिल्ली का टर्मिनल 3 एरपोर्ट है या फिर बाकी दो एरपोर्ट से वहां पहुचने वाले मुसेफ जाफिर काफी परेशान हो रहे हैं इस वक्त मैं हूँ दिल्ली के टी 3 टर्मिनल के अराइवल पर आप यहाँ पर कल रात से ही काफी यातरीयों को परेशानी हो रही है क्यूंकि लगातार फ्लाइट्स डिले हुई है अभी तक लगबग डेर्स हो के आसपास फ्लाइट यहाँ पर ड जात्रियों ने काफी यहां पर जम कर हंगामा काटा लोगों उनको किसी तरह से समझा बुजा कर जो फ्लाइट के स्टाफ थे उनको एयरपोट ले गए है होटल ले गए हैं और मैं बता दू कि यह लगातार परिशानी हर बार कोहसे में आती है और जो भी पैसेंजर हैं उनको काफी इस तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है बार बार यात्रियों के ही शिकायत होती है कि उन्हें एयर लाइन्स की तरफ से सही सूचना ने दी जाती है साथ ही साथ उनके साथ रूट भी एवेर किया जाता है और उनको ठहरने या खाने पीने का अंजाम नहीं होत है लेहाजा यहां पर कई सारी इंटरनेशनल प्लाइट भी आप देख सकते हैं डिस्प्लेइ पर बहुत सारी लगबग डिलेज हैं या फिर कैंसल हो चुकी है और यातरियों को करम से कम दो से लेकर 10 गंटे 12 गंटे तक यहां पर स्टेंडर होना पड़ रहा है और यह आलम है जब लगातार कहा जाता है कि दिल्ली एरपोर्ट है विशुस्तरी एरपोर्ट है यहां पर सारी विवस्ता है टी आई लस इंस्ट्रूमेंट लिन लाइनिंग सिस्टम लगा हुए बावजूद इसके घने कोरे के आगे किसी की न पड़ रही है कामरा मनकलिश बर्मक साथ आलोग प्रेदर्शी सेन्वेसी आवास दिल्ली